अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to another video. Sunday का दिन है, बोर हो रहा था, कुछ करने को है नहीं, बैठ के मैंने कहा चलो देखते हैं Auto Industry की क्या न्यूज़ है, कौन कौन सी नई गाड़ियाँ आने वाली हैं। तो तीन नई गाड़ियाँ आई हैं, आने वाली हैं, मतलब इसी मंथ लॉन्च हो जाएंगी। तो सीन ऐसा है कि उन गाड़ियों के बारे में आपको बताते हैं। फिर सुजुकी कैरी डब्बे में यार इन्होंने एसी दे दिया, बड़ी बात है, आफ्टर I guess 43 years तो इन्होंने एसी दे दिया। उसकी भी आपको बताएंगे कि बॉस कैसे एसी दिया है, क्या हिसाब किताब है। बट मैंने सुना था कि सुजुकी ने तो कैरी डब्बे को डिस्कन कैरी डब्बा आ गया, जो इनका बोलान है उसको डिसकंटिन्यू करके तो इसकी जगह सुजुकी एवरी देने लगा। बट अब ये न्यूज़ आई है कि सुजुकी उसी को ही कैरी कर रहा है फ़िलहाल तो बोलान को। देखते हैं कब तक ये चलाता है। और इसमें एसी दे दिया है, बड़ी बात है, सुजुकी ने दिया। बाकी मैं कोशिश करूँगा मंडे वाले दिन सुजुकी की डीलरशिप पे जाके ना देखूँ कि भाई वाकई में इन्होंने इस तरह के वो कूलर वाले बटन दिए हैं या ये किसी ने आफ्टर मार्केट लगवाया है तो उस पर चल रहा है। बाकी इसी तरह की न्यूज़ देते हैं आपको। मैंने कहा और कुछ करने को है नहीं तो वीडियो ही बना लेते हैं, घर बैठे बैठे आप लोगों को न्यूज़ दे देते हैं कि भाई Auto Industry में कौन कौन सी इस महीने नई गाड़ियाँ आने वाली हैं। बाकी क्या यार, Subscribe करो, बेल आइकन मस्ट है, Instagram पे फॉलो करो, Instagram Auto Reviews by Asad के नाम से ही है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक आ रहा होगा, वो जाके देख लेना। सो बॉयज़, होंडा का ऑफिशियल पेज अब 62 लाख ऑलमोस्ट, मतलब 6150 कह लो, अब पाक व्हील्स पे दिखा रहा हूँ, ओवर प्राइस्ड। अब एक चीज़ है, मुझे लगता है कि अगर, अगर honda civic अपने civic में सेंसिंग के तमाम फीचर देता है तो फिर तो ये price I guess worth it है, मतलब ठीक है। क्योंकि अगर आप वैसे भी civic इंपोर्ट करते हैं ना, जो इनका टूरिंग वेरिएंट है जिसमें तमाम ऑप्शन है, तो वो आपको ऑलमोस्ट 51 लाख के राउंड अबाउट कॉस्ट करती है। बाकी इसमें आपने ड्यूटी डालनी है पाकिस्तान में जो इंपोर्ट करना है क्या है, और बाकी ख़र्चे वगैरह डाल लो तो वो आपको 65 प्लस निकल जाती है। मेरे मुताबिक ऑलमोस्ट 65 टू 68 के बीच में आपको वो पैकेज कॉस्ट करता है। बट ऑब्वियसली उसकी बिल्ड क्वालिटी और इसकी बिल्ड क्वालिटी में फ़र्क तो होगा डेफिनेटली। बट अगर, अगर फिर मेरी बात सुन लो, अगर होंडा फीचर देता है ना तो फिर तो समझ आती है कि नहीं यार वर्थ it है। अब मुझे लगता है कि होंडा ये फीचर्स देगा, क्योंकि देखो होंडा का अपना ऑफिशियल पेज है, ब्लू टिक नहीं है बट होंडा पाकिस्तान ऑफिशियल के नाम से पेज है। और इस पर इन्होंने देखो ऑटो हाई बीम, ये फंक्शन तो लाजमी होगा, civic 11 generation में। बट ये फंक्शन भी अगर होंडा देता है, इनका लेन असिस्ट, इमरजेंसी ब्रेकिंग और बाकी ये होंडा सेंसिंग के फीचर्स, तो फिर तो मतलब एक अच्छी ऑप्शन है, क्योंकि स्टिल प्राइस थोड़ी सी ओवर प्राइस्ड लगती है, नो डाउट, इसमें कोई वो नहीं है कि हर बंदा कह रहा है, बट यार अगर ये सारे फीचर्स देता है तो फिर कुछ समझ आती है। बट अगर बेसिक वेरिएंट्स की प्राइस ऑब्वियसली यार ज़्यादा है। और इसमें आपके पास 1.5 वही turbo charge engine, 180 horse power, 240 newton metre of torque. अच्छा, यहाँ पे ये लोग 180 हॉर्स पावर बता रहे हैं, जबकि अगर आप होंडा की ऑफिशियल साइट पे जाते हो ना तो वहाँ पे 182 हॉर्स पावर मेंशनड है। पाकिस्तान की नहीं वेबसाइट जो है, जो आप होंडा की ऑफिशियल इंटरनेशनल वेबसाइट है, या यूएस की किसी भी आप वेबसाइट पे जाते हो होंडा यूएस की, तो वहाँ पे 182 हॉर्स पावर है। तो अब ये जब गाड़ी लॉन्च होगी तो तब ही आपको एग्जैक्ट बताएंगे कि बॉस क्या है। 8 से 11 की एवरेज शेप मुझे तो अच्छी लगी है यार, मुझे बहुत पसंद आई है। और 24 मार्च को ये लॉन्च की जा रही है। ये इसकी प्राइसेस हैं। जो बेसिक वेरिएंट है वो 50,99,000, जो मिड स्पेक है एम वेरिएंट CVT। अच्छा, इसमें एक जो बेसिक है वो नॉन ओरियल है, उसमें जहाँ तक मेरा ख्याल है जैसे पहले होता है नॉन ओरियल में आपको सनरूफ नहीं मिलता, then push start नहीं होता और क्या नहीं होता। आ, इसमें आपको फैब्रिक सीट्स मिल जाती हैं और जो इंफोटेनमेंट सिस्टम होता है वो बेसिक सीडी सिस्टम होता है, आपको टच पैनल नेविगेशन वाला सीडी सिस्टम नेविगेशन वाला पैनल नहीं मिलता। Then Oriel में आपके पास यही आ जाता है कि लेदर सीट्स आ जाती हैं, नेविगेशन आ जाता है, पुश स्टार्ट, सनरूफ और इस तरह के ऑप्शंस। तो वो 53,99,000 और जो टॉप स्पेक है 6149। हालांकि तीनों वेरिएंट्स टर्बो चार्ज हैं, बट मुझे लगता है कि ये 61 वाले में होंडा सेंसिंग के तमाम फीचर्स होंगे। अभी honda civic की जो रिसेंट प्राइस चल रही है ना, वो देख लेते हैं कि इस वक्त न्यू सिटी की क्या प्राइस चल रही है। अगर आप आज, अभी तो मेरे ख्याल से बुकिंग उसकी नहीं चल रही, अभी तो बुकिंग आपको न्यू सिटी ही की, सिटी आ गया, न्यू Civic की मिलेगी। तो इस वेबसाइट के मुताबिक आज के 51 होनी चाहिए राउंड अबाउट, जहाँ तक मेरा ख्याल है, क्योंकि जो टर्बो थी वो लास्ट 50 कुछ पे आई थी, तो ये 51 पे होनी चाहिए। कहाँ गई इसकी प्राइस तो नहीं बता रहा यहाँ पे, प्राइस कहाँ गई, price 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 P rice P rice, हाँ 5175 की टर्बो है और 40,79,000 की बेसिक है। तो अब टर्बो जो आती है अगर उस लिहाज से देखा जाए तो ठीक है, मतलब एक लाख नहीं 5399, क्योंकि जो टर्बो आपकी आती है वो ओरियल में आती है और वो बेसिक होती है, उसमें इस तरह के फंक्शंस कोई नहीं है, मतलब इलेक्ट्रॉनिक फंक्शंस इतने नहीं है। यह है कि आप इसको कंसीडर कर सकते हैं मिड स्पेक। तो उस लिहाज से देखा जाए तो 5175 की पुरानी टर्बो आपको मिल रही है और 5399 तो कोई बहुत ज़्यादा मैसिव डिफरेंस नहीं है। इस वाले में तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, बट स्टिल इसमें ऑप्शंस देखने पड़ेंगे कि होंडा इसमें सेंसिंग के कौन कौन से ऑप्शंस देता है। अगर सारे ऑप्शंस देता है तो फिर तो कुछ समझ आती है नहीं यार, ठीक है, बट यहीं से वीडियो दिखाता हूँ, बस कॉपीराइट ना आए इस पर। देखो इसकी ग्रिल मुझे बड़ी पसंद है, ये एसी वाली जो उन्होंने बनाई है ना, बट इसका एक नुकसान होने वाला है कि सफाई करना बड़ा मुश्किल होगा इसके लिए आपको। देन ये बुकिंग स्टार्ट है, इसकी बुकिंग इन्होंने मेरे ख्याल से बारह लाख से स्टार्ट की थी। देखो बारह लाख फॉर ऑल वेरिएंट्स। तो अगर आप बुकिंग कराना चाहते हैं तो करवा सकते हैं। वैसे भी लॉन्च होने वाली है, पाक व्हील्स पे मैंने देखा था चौबीस फरवरी को लॉन्च होगी और आज है जी तेरह फरवरी। नेक्स्ट न्यूज़, सुजुकी के जो बोलान आता है कैरी डब्बा। अच्छा पहले मुझे लगा ये फेक है, ये किसी ने ना आफ्टर मार्केट लगवा के तो एक वो किया है कि यार नहीं सुजुकी ने जेन्युइन इस तरह का दिया। तो जब पाक व्हील्स पे देखा मैंने कहा नहीं यार वाकई में ये देखो एसी इन्होंने लगा दिया है फाइनली। ये इसके एयर वेंट्स दिए हैं और कुछ इस तरह के बटन है। इसके बटन्स की हालत देखो। मैं कोशिश करता हूँ कि मंडे वाले दिन सुजुकी के डीलरशिप पे जाके देखूँ कि वाकई में इन्होंने इस तरह के बटन दिए हैं या किसी ने आफ्टर मार्केट लगवाए। अगर वाकई में दिए हैं तो फिर तो अल्लाह हाफिज़ है। अच्छा देन इसके बाद सुजुकी की ही एक और प्रोडक्ट आने वाली है जिसका नाम है suzuki swift. अब वो उसमें इंजन ऑप्शंस मेरे मुताबिक वही पुराने वाले होंगे, न्यू ऑप्शंस नहीं होंगे। मतलब न्यू ऑप्शन से मुराद के इंजन ऑप्शंस की बात कर रहा हूँ। इंजन आपके पास suzuki swift में वही वाला आएगा। अरे एक तो इसका ये मैं बड़ा तंग हूँ ना, ऐसे इसका काम करना छोड़ गया। suzuki swift तो पाकिस्तान में जो आपको, चलो प्राइस इन पाकिस्तान देखते हैं क्या चल रही है। दस लाख, अबे क्या हो गया, दस लाख में तो अभी वो कैरी डब्बा नहीं आता। सही। अच्छा ये पुरानी वाली स्विफ्ट अभी दे रहे हैं। न्यू स्विफ्ट यार उसमें वही तेरह सौ सीसी इंजन वाली आएगी, तेरह सौ और हज़ार, क्योंकि पाकिस्तान में टर्बो चार्ज नहीं आ रही। ये देखो ये शेप है, इसका ऑलरेडी मैंने रिव्यू किया हुआ है जो वन लीटर टर्बो के साथ आती है। ऊपर लिंक में दिया होगा, जाके देख सकते हो। अच्छा ये thirteen twenty eight C C engine के साथ होगी, one point three D L X. और ये इसके स्पेक्स लिखे हुए हैं। एस्टिमेटेड प्राइस यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लाख दी हुई है और ये मेरे ख्याल से पुराने वेरिएंट्स की दी हुई है। शेप ये वाली नो मज़े की है। बाकी इसमें ऑप्शंस आप देखते हैं कि सुजुकी कौन कौन से ऑप्शंस देता है। यहाँ से ऐसे आप लोगों को वैसे दिखाता हूँ कि ये ये ऑप्शन है। बाकी ये कि ऑब्वियसली जब गाड़ी लॉन्च की जाएगी तो इसका एक डिटेल्ड वॉक अराउंड आप लोगों के लिए लेके आएंगे। Civic होगी, ये होगी, देन changan का एक क्रॉस ओवर आ रही है oshan X7 के नाम से। इसको भी देख लेते हैं। ये फ़िलहाल ये तीन गाड़ियाँ मार्केट में आने वाली हैं। प्राइसेस ये एस्टीमेट इन्होंने बताया है, ये है जी, और 6950, but still it depends on के क्या फीचर देता है changan। और आजकल यूनिटी जो इनकी थी क्रॉसओवर, वो भी बड़ी सपोर्ट की जा रही है, तो changan उसको भी पाकिस्तान में टेस्ट कर रहा है, तो वो भी इंशाल्लाह जल्द ही लॉन्च की जाएगी। देखो हर जगह ये 1.5 टर्बो चार्ज जो होने वाली है या नेचुरली एस्पिरेटेड है, ये तो वक्त ही बताएगा। oshan X7 और X7 plus दो वेरिएंट्स आ रहे हैं। बाकी यार इसका अगर ये डैश देखो ना इंटीरियर का, तो प्रोटॉन X70 से काफ़ी हद तक रिजेम्बलेंस करता है, तो काफ़ी हद तक मिलता है प्रोटॉन X70 से। बाकी ऑब्वियसली लॉन्च होगी तो इसका एक डिटेल रिव्यू आप लोगों के लिए लेके आएंगे। शेप मज़े की यार, अच्छी शेप है इसकी। बाकी देखते हैं कि क्या क्या फीचर्स इसमें देते हैं। अच्छा, ब्रेक असिस्ट आ गया, EBD आ गया, traction control, reverse camera, ABS, hill start assist, electronic brakes, air bags. अब देखते हैं एयर बैग्स इसमें कितने आते हैं, दो देते हैं या छः देते हैं। बाकी वो पुश स्टार्ट, अच्छा ये तो अब नॉर्मल फीचर्स हैं, ये तो अब हर गाड़ी में ऑलमोस्ट आ रहे हैं। Then LED lights, keyless entry, five seater, wheel base वगैरह इतना है। बाकी ऑब्वियसली जब गाड़ी लॉन्च होगी तो ये सब कुछ डिटेल से आपको बताएंगे। X7, अच्छा ये मेरे ख्याल से ये जो एक जो प्लस वाला वेरिएंट है ना वो सेवन सीटर होगा I guess, क्योंकि मैंने एक जगह सुना था कि इसका जो एक टॉप वेरिएंट आ रहा है ना प्लस में, वो सेवन सीटर होने वाला है। तो फ़िलहाल पाकिस्तान इस मंथ में यही तीन गाड़ियाँ लॉन्च होने जा रही हैं, suzuki swift, Civic 11 generation और changan के oshan। oshan I guess या तो नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में हो जाए या इसी मंथ के लास्ट में। बाकी ये दो तो most probably last week of this month हो जाएंगी लॉन्च। तो ये थी आज की बेसिक सी वीडियो। तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो और मेरे मेन चैनल को भी सब्सक्राइब करो, ठीक है। आपसे मिलेंगे किसी रिव्यू के साथ, किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। और हाँ यार, Instagram पे भी तो फॉलो करना है ना आपने, ये Instagram Id है, देख लो। तो जाओ यार फॉलो करो और चैनल सब्सक्राइब करो।